ठीक है, तो मध्यकालीन इतिहास, मध्यकालीन इतिहास। <clears throat> तो देखिए बिहार में आपको पता होना चाहिए कि हुआ क्या। कहा जाता है कि बिहार में तुर्कों की स्थापना का श्रेय बख्तियार खिलजी को जाता है। मेरा तो मानना है कि तुर्कों की स्थापना का श्रेय बख्तियार खिलजी को नहीं जाता है, हमने ऐसा कर्म किया कि तुर्क की स्थापना हो गई। कैसे? बिहार विभिन्न शक्तियों का अड्डा बन गया, इधर सेन वंश, इधर कर्नाट वंश, इधर दक्षिण बिहार में कई स्वतंत्र राजवंश। तो ये सब आपस में ही संघर्ष करते रहे और उसका फायदा किसे मिला? उसका फायदा बख्तियार खिलजी को मिला, तुर्क शासक। तुर्क बेसिकली कहां से आए थे? तो तुर्क उत्तर पश्चिमी चाइना से, मंगोलिया से आए हुए माने जाते हैं। तो इसका फायदा तुर्कों को मिला और तुर्क शासन ने उस चीज का फायदा भी उठाया और अपनी स्थिति यहां पर मजबूत कर ली। आप देखेंगे तो बिहार के क्षेत्र में लगभग बारहवीं से सत्रहवीं सदी, बारहवीं सदी के मध्य से लेकर लगभग सेवनटीन्थ सेंचुरी तक आपको दिखेगा कि हम लोग मध्यकालीन बिहार के इतिहास में इसको काउंट करते हैं। इसका आरंभ बिहार में तुर्कों के आगमन से होता है और इसका अंत यूरोपियन के आगमन से हो जाता है इस पूरे मध्यकालीन बिहार का। मध्यकालीन बिहार में हम लोग बेसिकली ये देखेंगे कि तुर्क शासन, फिर हम लोग थोड़ा सा देखेंगे दिल्ली सल्तनत, फिर मुगल शासक के समय शेरशाह सूरी को भी इसमें पढ़ेंगे, अफगान शासक। अब आ जाइए तो बिहार को जीतने वाला पहला मुस्लिम विजेता मैंने ऑलरेडी आपको बताया ये कौन है, बख्तियार खिलजी को माना जाता है। वस्तुतः उसने बारहवीं सदी के अंत में, ठीक है, और तेरहवीं सदी के प्रारंभ में बिहार पर आक्रमण किया। बारहवीं सदी का मतलब अंत मतलब 1100 से लेकर 1101 से लेकर मान के चलिए 1199 तक, तो ये बारहवीं सदी हुआ। तेरहवीं सदी 1201 से लेकर 1299 तक, ऐसा। तो कह रहा है कि बारहवीं सदी के अंत मतलब क्या हुआ, 1100 से लेकर 1199 तक, तो ग्यारह में इसने आक्रमण शुरू किया। तेरहवीं सदी के प्रारंभ मतलब 1200 से शुरू हो जाएगा। और आप देखेंगे तो यह आक्रमण इसका चलता रहा, ग्यारह से यह सिलसिला शुरू हो गया। इतिहासकारों के अनुसार आप देखेंगे तो बख्तियार खिलजी ने उदांतपुरी तथा नालंदा विश्वविद्यालय का विनाश किया और बख्तियार खिलजी के समय जो बिहार शरीफ तुर्क शासन का एक महत्वपूर्ण केंद्र बना हुआ था।
तो आप यहां पर ध्यान दीजिएगा, एक तो देखिए कि बख्तियार खिलजी ने किस किस विश्वविद्यालयों को और महाविहारों को नष्ट किया। ओदांतपुरी, ओदांतपुरी की स्थापना गोपाल ने की थी, पाल वंशीय शासक। और नालंदा विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना किसके द्वारा की गई है? जिसकी स्थापना कुमार गुप्त के द्वारा की गई है। ठीक है, चलिए, बख्तियारपुर शहर का भी संस्थापक कौन है भाई? बख्तियार खिलजी ही है, बख्तियार खिलजी को ही माना जाता है। और इसने स्वयं द्वारा विजित तत्कालीन प्रदेशों की राजधानी लखनौती को अपनी राजधानी इसने बनाई है। तो लखनौती को इसने राजधानी बनाई। लखनौती कहाँ है? बंगाल में है, और इसने वहां पर राजधानी बनाई है। यहां पर आप देखिएगा तो बख्तियार खिलजी ने ओदांतपुरी नालंदा के बाद आप देखिएगा तो चढ़ाई कहां पर की? जो नदिया के इलाके में, जहां पर सेन वंश का जो है आधिपत्य था, जिस समय शासक लक्ष्मण सेन थे, और वहां पर नदिया के क्षेत्रों को विजय विजित विजित किया, और उसके बाद ही उसी के पास लखनौती थी और उसको अपनी राजधानी बना लिया। बख्तियार खिलजी ने मिथिला क्षेत्र के कर्नाट वंशीय शासक नरसिंह देव तथा जयनगर के गुप्त शासकों को भी अपनी अधीनता स्वीकार करवाई। तो बख्तियार खिलजी ने मिथिला क्षेत्र के कर्नाट वंशीय शासक नरसिंह देव और जयनगर के गुप्त शासकों को भी अपनी अधीनता स्वीकार कराई। तो देखिए, एक तो हुआ सेन वंश जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, एक यहां पर आ गया कौन, एक आ गया यहां पर आ, कर्नाट वंश, इसको भी अपनी अधीनता स्वीकार करा ली, जयनगर के गुप्त शासकों को भी करा ली, और साथ ही साथ आप देखेंगे तो पाल वंश का जो इंद्र प्रद्युम्न पाल है उसका भी यहां पर कोई विशेष रोल नहीं रहा, उसको भी जो है बख्तियार खिलजी के सामने झुकना ही पड़ा है। बख्तियार खिलजी की हत्या उसके ही किसने कर दी है भाई? अधिकारी ने कर दी, अली मर्दान खिलजी ने। और उसका जो मकबरा है जो उसको दफनाया गया वो बिहार शरीफ के इमादपुर गांव में है, नालंदा में ही है। तो बख्तियारपुर की स्थापना भी इसने की। तो तरह तरह के इसने काम किए हैं, ये आपको इसमें याद रखना है। तुर्कों की जो स्थापना है उसका श्रेय जो है बेसिकली बख्तियार खिलजी को ही जाता है।
1225 ईस्वी में इल्तुतमिश ने, आप देखिएगा इल्तुतमिश जिसका समयकाल क्या है 1211 से 1236, तो 1225 ईस्वी में इल्तुतमिश ने बिहार शरीफ तथा बाढ़ पर अधिकार किया और इस दौरान उसने राजमहल की पहाड़ियां जो झारखंड में है में हिशामुद्दीन इवाज को उसने पराजित कर दिया। मलिक अलाउद्दीन जानी को इल्तुतमिश ने, याद रखिएगा, बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया। तो सूबेदार मतलब सूबे का प्रमुख, ठीक है। तो बिहार का प्रमुख किसको बनाया भाई? मलिक अलाउद्दीन जानी को। इल्तुतमिश ही वह दिल्ली सल्तनत का शासक है जिसने बिहार को सर्वप्रथम दिल्ली सल्तनत के अंदर शामिल किया है, वह इल्तुतमिश ही है। बारह सौ उनतीस तीस में बिहार तथा बंगाल को पुनः विभाजित कर दिया। ध्यान दीजिएगा, इसने आ, मलिक जानी ने, और उसके बाद इल्तुतमिश और मलिक जानी ने बिहार तथा बंगाल को पुनः विभाजित कर दिया। लेकिन बाद में मलिक जानी के बाद इल्तुतमिश का पुत्र नसरुद्दीन महमूद ने अवध, बिहार तथा लखनौती को एक कर दिया था। ध्यान दीजिएगा, तो नसरुद्दीन महमूद जो इल्तुतमिश का बेटा है, उसी ने क्या किया, इनको एक कर दिया, अवध को, बिहार को और लखनौती वाला क्षेत्र को। सैफुद्दीन ऐबक एवं तुगान खां भी इल्तुतमिश के द्वारा बिहार में सूबेदार बनाए गए। तो ऐसा अगर ऑप्शन दे दिया गया कि निम्नलिखित में से कौन-कौन बिहार के सूबेदार बने थे, तो उसमें आप कहिएगा कि पहला तो भाई मलिक जानी थे, फिर तुगान खान भी है, फिर आपके सैफुद्दीन ऐबक भी हैं। तो इन तीनों का नाम होगा, तो उपरोक्त में से एक से अधिक उस, उसको, उस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। गयासुद्दीन तुगलक ने 1324 ईस्वी में बंगाल अभियान से वापसी के दौरान कर्नाट वंश के अंतिम शासक हरि सिंह देव को हराया है। यह ध्यान में रखना है कि भाई गयासुद्दीन तुगलक ने 1324 ईस्वी में बंगाल अभियान कर रहा था, वहां से वापसी के दौरान ये कर्नाट वंश, जो मिथिला का कर्नाट वंश का शासन है, उसके अंतिम शासक हरि सिंह देव को यह हरा दिया। तुर्कों के समय कौन था वहां पर? तुर्कों के समय कौन था बताया था मैंने कि जब, अ, आपके, अ, अ, जब, जब बख्तियार खिलजी का शासन हुआ था उस समय वहां पर कौन था, ये मैंने ऑलरेडी आपको बताया। नरसिंह देव का नाम ऑलरेडी मैंने आपको यहां पर बता दिया है।
देखिए, अगर नहीं बताया है तो उसको लिख लीजिए, क्योंकि ये पूछा जा सकता है कि उस समय वहां पर कौन-कौन थे। देखिए, नरसिंह देव, ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया था। तो ये बात आपको ध्यान देखना है। और यहां पर जो आपका आया है वो कौन है? यहां पर आया है आपका गयासुद्दीन तुगलक, और उसके समय कौन है? हरि सिंह देव। हरि सिंह देव, क्लियर है। मोहम्मद बिन तुगलक के समय बिहार का सूबेदार या प्रांतपति, प्रांत मतलब जो बिहार प्रांत है उसका प्रमुख या सूबेदार उसी को कहा जाता है, एक सूबे का प्रमुख, बिहार का प्रांतपति मजदुल मुल्क था। फिरोज शाह तुगलक ने राजगृह के जैन मंदिरों को दान दिया था। तो पूछा जाता है कि किस तुगलक शासन ने, शासक ने राजगृह के जैन मंदिरों को दान दिया था, तो उसमें करेक्ट उत्तर क्या हो जाएगा? उसमें करेक्ट उत्तर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक ने। तुगलक काल में बिहार की राजधानी क्या थी? बिहार की राजधानी तुगलक काल में बिहार शरीफ थी। और इस समय प्रमुख प्रशासक कौन था भाई? मलिक इब्राहिम या मलिक बया। मलिक इब्राहिम या जिसको आप मलिक बया के नाम से जानते हैं, और जिसका मकबरा कहां पर है? बिहार शरीफ में, जिसका मकबरा है बिहार शरीफ में। यह ध्यान देंगे। तेरह सौ चौरानवे ईस्वी में ख्वाजा जहां का, जहां बिहार का सूबेदार नियुक्त हुआ, ख्वाजा जहां बिहार का सूबेदार नियुक्त हुआ तेरह सौ चौरानवे ईस्वी में। तो ये सब अब सूबेदार है, याद रखना होगा नाम, जिसको मूल ये किसके द्वारा नियुक्त हुआ है? सुल्तान नसरुद्दीन महमूद के द्वारा। ठीक है, सुल्तान नसरुद्दीन महमूद कौन है? ये हैं इल्तुतमिश के पुत्र। शेर शाह सूरी बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से। शेर शाह सूरी काम में जब बीपीएससी के परीक्षा की बात करेंगे तो उस हिसाब से यह काफी इंपॉर्टेंट आपका एक शासक बन जाता है। आप देखेंगे तो तत्कालीन जो सासाराम है, सासाराम का जागीरदार हसन खां सूर का यह पुत्र था। कौन? शेर शाह सूरी। तो शेर शाह सूरी एक अफगान शासक है। माना जाता है कि यह तत्कालीन सासाराम के जागीरदार हसन खां सूर का पुत्र था। शेर शाह का बचपन का नाम क्या है? फरीद खान। यह भी पूछा जाता है परीक्षा में कि शेर खां, शेर शाह के बचपन का नाम क्या है, तो वह फरीद खान है। फरीद खान ने तलवार से एक शेर को मार डाला था और उसकी इस बहादुरी से प्रसन्न होकर सुल्तान मोहम्मद बहार खान नुहानी ने उसे शेर खां की उपाधि प्रदान की थी। तो ये सुल्तान मोहम्मद बहार खां का भी नाम आपको याद रखना है।
1534 ईस्वी में शेर शाह ने सूरजगढ़ा के युद्ध में बंगाल की सेना को पराजित किया था। कब? 1534 ईस्वी में। और उसके बाद देखिएगा तो 26 जून पंद्रह में <coughs> इसने चौसा, जो बक्सर है, जहां से आप गंगा का भी संबंध सुनते होंगे, चौसा से गंगा नदी का, चौसा के युद्ध में मुगल शासक हुमायूं को इसने पराजित किया था 26 जून पंद्रह ईस्वी को। शेर खां चौसा की लड़ाई में विजय प्राप्त करने के बाद किसकी उपाधि लेता है? शेर शाह की उपाधि धारण करता है और सिंहासन पर विराजमान होता है। ठीक है। चौसा में पराजित होने के एक वर्ष बाद ही हुमायूं के द्वारा फिर से वापसी की जाती है कि भैया हम जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो वही बात है कि हुमायूं द्वारा 1540 ईस्वी में कन्नौज या बिलग्राम के निकट फिर एक युद्ध के लिए शेर शाह को ललकारा गया। इसे बिलग्राम के युद्ध के नाम से जानते हैं और इसमें शेर शाह की विजय हुई। इसे हम लोग किस युद्ध के नाम में जानते हैं? बिलग्राम के युद्ध में। और इसमें शेर शाह जो है वो विजयी हुआ और उसके बाद उसका आगरा में, चूंकि दिल्ली और आगरा दोनों पर उसका अधिकार हो गया, तो आगरा में उसने शेर शाह का राज्याभिषेक हुआ है 10 जून 1540 को। <clears throat> तो एक बार हराया, फिर दोबारा बिलग्राम और कन्नौज में हराया है किसको? हुमायूं को। तो देखिए मुगल शासक उस समय है 1526 से 1530 तक बाबर है। 1530 से 40 में आप देखेंगे तो हुमायूं रहा, लेकिन 1540 के बाद सत्ता किसके पास आ गई? शेर शाह के बाद, शेर शाह के पास। और उसके बाद वो 15 से 55 56 तक हुमायूं ही रहेगा। उसके बाद आपको पंद्रह से 1605 तक अकबर दिखाई पड़ेगा। तो शेर शाह जो है वो 10 जून 1540 को शेर शाह का राज्याभिषेक हुआ, लेकिन यह पांच वर्ष तक ही शासन कर पाता है, क्योंकि बहुत बुजुर्ग अवस्था में, अड़सठ वर्ष की अवस्था में यह शासन करने आता है, तो पांच वर्ष तक ही यह शासन कर पाता है। उसके बाद इस्लाम शाह जो है वो इसका उत्तराधिकारी बनता है। शेर शाह ने अपने शासनकाल में पटना का दुर्ग बनवाया और इस नगर को पुनः 1541 ईस्वी में बिहार की राजधानी भी बनाया है शेर शाह ने। तारीखे दाऊदी जिसकी रचना अब्दुल्लाह ने की है, यह ध्यान रखिएगा कि तारीखे दाऊदी की रचना किसके द्वारा की गई है, इसकी रचना अब्दुल्लाह ने की है। उसके अनुसार शेर शाह ने पटना को राजधानी बनाया और उसके बाद यहां दुर्ग का निर्माण करवाया है। कब? 1541 में, 1541 में।
ठीक है, शेर शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? शेर शाह का मकबरा सासाराम में स्थित है, जिसका काम शुरुआत किसने कराया? बाबू शेर शाह ने स्वयं कराया, लेकिन उसको कंप्लीट किसने कराया? उसके बाद जो उसका पुत्र है इस्लाम शाह ने। शेर शाह द्वारा सुलेमान करारानी को बिहार का सूबेदार का पद प्रदान किया गया था। सुलेमान करारानी को बिहार का सूबेदार मतलब बिहार का प्रांतपति आप समझ सकते हैं। शेर शाह द्वारा सूर वंश की स्थापना की गई तथा देश में डाक प्रथा का प्रचलन भी उन्होंने ही आरंभ किया है। तो देखिए डाक प्रथा कब से चली आ रही है ये सोचिए। शेरशाह एक दूरदर्शी, दूर तक देखने वाला, अपने साम्राज्य के बारे में सोचने वाला एक कुशल प्रशासक था और उसने अपने शासनकाल में एक बेहद विशाल ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण करवाया और उसी के माध्यम से यातायात की व्यवस्था को इसने सुदृढ़ करने का भी काम किया है। शेरशाह ने 1542 ईस्वी में मालवा पर आक्रमण किया तथा 1543 ईस्वी में उस पर इसने विजय प्राप्त किया। शेरशाह अड़सठ वर्ष की आयु में 1540 ईस्वी में सिंहासन पर बैठता है। मैंने आपको बताया था काफी बुजुर्गावस्था में बैठता है, मात्र पांच वर्ष तक 1545 तक ही बैठ पाता है, लेकिन इस पांच वर्षों में उसने इस तरह का ऐतिहासिक कार्य कर दिया जिसके लिए उसको इतिहास में हम लोग आज भी याद करते हैं। शेरशाह ने 1541 ईस्वी में पाटलिपुत्र को पटना नाम से पुनर्स्थापित किया, जिसका आपको मिलता भी है वर्णन। रोहतासगढ़ का किला तथा दिल्ली का किलाए कुहना नामक मस्जिद उसी ने बनवाया है। तो रोहतासगढ़ का किला और दिल्ली का किलाए कुहना नामक मस्जिद भी उसके द्वारा ही बनवाया गया था। यह भी आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। चलिए एक मिनट, चलिए। शेरशाह ने किसानों की दशा सुधारने और राज्य की आय को निश्चितता देने के लिए उसने क्या किया? उसने भूमि व्यवस्था में काफी सुधार किए। भूमि की माप के लिए 32 अंक वाला सिकंदरी गज एवं सन की डंडी का प्रयोग किया। एक तरह से आप समझेंगे तो भाई यह भूमि व्यवस्था को सुधारने का प्रयास था। पट्टा प्रथा की शुरुआत की, पैदावार का लगभग एक तिहाई भाग लगान के रूप में वसूला ताकि भाई प्रशासनिक खर्चा निकाला जा सके। तो ये सब काम जो है वो शेर शाह ने अपने शासन के दौरान में किया है।
शेरशाह ने एक अत्यंत विकसित मुद्रा प्रचलित की, जिसमें शुद्ध चांदी का रुपया 180 ग्रेन और तांबे का एक क्या था, उसका नाम क्या था, दाम 380 ग्रेन। तो चांदी का रुपया और तांबे का ग्राम इसने चलवाया और अनेक सिक्के चलवाए। आप देखेंगे तो शेरशाह द्वारा एक दिन सैनिकों के कार्य के निरीक्षण के दौरान एक गोला फट गया और हथगोला फटने के कारण क्या हुआ कि शेर खां घायल हो गए और 22 मई 1545 ईस्वी को, चूंकि बुजुर्ग थे ही, उनकी मृत्यु हो गई। तो यह बात आपको ध्यान देना है। क्लियर है? चलिए, शेर शाह की मृत्यु के बाद उसका पुत्र जलाल खान, जलाल खान इस्लामाबाद के नाम से 27 मई, अ, इस्लाम, इस्लामाबाद नहीं, इस्लाम शाह के नाम से 27 मई 1545 ईस्वी को गद्दी पर बैठा। उसका पुत्र है। बिहार में अफगान जो सम्राट शेरशाह थे उसके पतन के बाद भी आप देखेंगे तो बिहार अफगानों के अधीन काफी समय तक बना रहा। आप देखेंगे तो इसमें ताज खां करारानी, सुलेमान खान, दाऊद खां करारानी आदि प्रमुख रहे और इन लोगों ने अपना नियंत्रण 1580 ईस्वी तक बनाकर रखा। उसके बाद अकबर के शासनकाल में अकबर के द्वारा इसको मुगल साम्राज्य के अधीन एक प्रांत के रूप में जो है वो शामिल कर लिया गया बिहार को। क्योंकि आगे देखिएगा आप कि दाऊद खां करारानी का तो जो ये रवैया है अकबर के लिए वो सही नहीं था और सुलेमान खान का तो बढ़िया चल रहा था, लेकिन जो दाऊद खां का रवैया है वो अकबर को सही नहीं लगा। सुलेमान खान का तो ठीक था, इसलिए उसने दाऊद खां के समय में वह स्वयं पटना आया, बिहार आया और उसने आक्रमण कर जो है इस क्षेत्र को जीत लिया और मुगल साम्राज्य में एक प्रांत और सूबा के रूप में इसने शामिल कर लिया। तो देखिएगा सुलेमान खान का तो भाई संबंध बढ़िया था 1556 से 1572, यह भी अकबर के शासनकाल में ही है क्योंकि अकबर का शासनकाल पंद्रह से 1605 ईस्वी तक है। शासन किया और अपने अधिकार क्षेत्र को का उड़ीसा तक विस्तार कर लिया सुलेमान खान ने। उसने तत्कालीन मुगल सम्राट अकबर, मैंने बताया था आपको पंद्रह से 1605 ईस्ट इंडिया कंपनी भी जो जो स्थापना है 1600 इसी के समय हुई है। उसने तत्कालीन मुगल सम्राट अकबर के साथ सम्मान पूर्वक व्यवहार बनाए रखा, लेकिन दाऊद खां करारानी ने अकबर के प्रति भाई सम्मान पूर्वक जो है व्यवहार नहीं रखा। अब सोचिए, मुगल सम्राट अकबर के आप सामने जो है ज्यादा तेज बनेंगे तो क्या होगा? तो वही हुआ जो मंजूर खुदा हुआ। फिर अकबर जो है वो स्वयं 1574 में बिहार आता है। 1576 ईस्वी में पटना पर अधिकार कर लिया तथा दाऊद खां कहाँ चला गया? पलायित हो गया इस नगर से। दाऊद खां करारानी, आप याद रखिएगा, बिहार का अंतिम अफगान शासक बनता है। क्लियर है? 1580 ईस्वी तक बिहार को मुगल साम्राज्य का एक प्रांत घोषित कर दिया जाता है और अकबर ने राजा मान सिंह को पंद्रह से पंद्रह तक क्या नियुक्त किया है? प्रांतपति। तो राजा मान सिंह ने भी जो भी स्थानीय चुनौतियां थी, जैसे खड़गपुर और भोजपुर के स्थानीय सरदारों को इन्होंने पराजित किया और रोहतास, रोहतास जो बिहार का रोहतास वाला इलाका है, उसको इन्होंने अपनी राजधानी बनाई है। जहांगीर के शासनकाल में आप देखिएगा तो जहांगीर का शासनकाल क्या है? पंद्रह से 1605 अकबर का है। 1605 के बाद से 1627 तक लगभग शासनकाल किसका आ गया? जहांगीर का। 1627 से 1656 औरंगजेब का और सोलह सौ सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ छप्पन शाहजहां का और सोलह से 1707 तक औरंगजेब का शासनकाल रहा। तो जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब ऐसे चलता जाएगा। जहांगीर के शासनकाल में खोखरा देश छोटा नागपुर के क्षेत्र पर मुगलों का अधिकार स्थापित हुआ। तो खोखरा देश आपको पूछा जाए कि किसको कहा जाता है, तो यह छोटा नागपुर के इलाके को कहा जाता है। और इस क्षेत्र में जो विभिन्न खाने थी, हीरो की खान थी, उस पर मुगलों का अधिकार हुआ। जहां जिसके बारे में पता कैसे चलता है कि यहां पर सोने की भी खान थी, वो तुजुके जाहि जो जहांगीरी है, जो जहांगीर की आत्मकथा है, उसमें ये बात पता चलता है। आप देखिएगा तो पहली बार ऐसा हुआ कि भाई जहांगीर ने अपने जो पुत्र है राजकुमार, उसको बिहार का प्रांतपति बना दिया 1621 ईस्वी में। 1605 से 1627 तक जहांगीर है, तो उस बीच में ही कर रहा है 1621 में। और इसके बाद से जो ये प्रांत पदियों पतियों का जो पद है, यह किसको दिया जाने लगा? राजकुमारों को दिया जाने लगा।
अब मुगल काल में बिहार देखा जाए, मुगल काल में बिहार 1702 ईस्वी में औरंगजेब ने अपने प्रिय पौत्र राजकुमार अजीम को बिहार का सूबेदार नियुक्त किया। उसने पटना को अजीमाबाद का नया नाम दिया और उसका पुनर्निर्माण भी करवाया। किसने भाई? औरंगजेब ने अपने प्रिय पौत्र, पुत्र नहीं पौत्र, पौत्र मतलब भाई पोता, राजकुमार अजीम, उसको जो है बिहार का सूबेदार नियुक्त किया और उसने पटना को अजीमाबाद नाम दे दिया। तो अगर आपसे कोई पूछे कि भाई पटना को अजीमाबाद नाम किसने दिया है, तो औरंगजेब के पुत्र राजकुमार अजीम ने। क्लियर है? बाढ़ में राजकुमार अजीम को अजीम मुशान की उपाधि प्रदान की गई और औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात भी आप देखिएगा तो जो बहादुर शाह शासक बनते हैं 1707 से 1712 तक, उसने भी पुनः आप देखिएगा तो किसको बनाया? अजीम मुशान को ही बिहार का प्रांतपति बनाया। मतलब जो औरंगजेब बना के गया था उसी को कंटिन्यू किया है बहादुर शाह ने 1712 तक। 1711 ईस्वी में फर्रुखसियार जो बंगाल से बिहार चला आया, फर्रुखसियार पहला मुगल सम्राट था जिसका राज्याभिषेक पटना में हुआ है, बिहार में, यह नाम याद रखिएगा। तो फर्रुखसियार एक पहला शासक है जिसका जो, जो राज्याभिषेक है वह बिहार के पटना क्षेत्र में हुआ है। उसका शासनकाल जो है बहादुर शाह के बाद कब आया? 1712 से 1719 ईस्वी तक हुआ है। 1733 तक देखिएगा तो बंगाल के नवाबों के द्वारा बिहार, बंगाल और उड़ीसा का प्रत्यक्ष शासन ग्रहण कर लिया गया और अंग्रेजों की सत्ता स्थापित होने तक यह स्थिति कायम रही। तो बंगाल, बिहार और उड़ीसा किसके अधीन आ गया है? 1733 ईस्वी तक यह आ गया है बंगाल के अधीन, मीन्स बंगाल के नवाब के अधीन। अब ये क्या करते हैं बंगाल के नवाब? कुछ उपनवाब या नायब नाजिमों को रखते हैं कि भाई चूंकि हम हम बंगाल के मान लो नवाब हैं, लेकिन हम बिहार जाके थोड़े शासन प्रशासन देखेंगे, हमको किसी को रखना पड़ेगा। तो जो प्रतिनिधि को रखते हैं उसको ये लोग नायब नाजिम बोलते हैं या फिर उपनवाब बोलते हैं। ठीक है, अब देखिए तो इसके बाद हम लोग आधुनिक बिहार में थोड़ा सा पढ़ेंगे। आधुनिक बिहार के इतिहास को जब देखेंगे तो इसके बाद ही हम लोगों को पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, इधर क्या है, इधर जो है वो बंगाल बंगाल के नवाबों का जो है वो आपको प्रभाव देखने को मिलेगा। इधर जो है जब फिर से थोड़ा सा उछलते हैं, आ, कुछ कुछ अफगान जो है फिर से उछलने लगते हैं इधर लास्ट समय में, फिर तो अब अंग्रेज ही आ जाएंगे। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे तो बस आपको ये याद रखना है कि नवाब जो बंगाल के नवाब हैं उनके द्वारा ही बंगाल, बिहार और उड़ीसा के क्षेत्र पर जो है अधिकार कर लिया गया है और उन्हीं के द्वारा जो है यहाँ पर नायब नाजिमों को रखा जाता है जो शासन प्रशासन को देखते हैं। बिहार में चेर डायनेस्टी, तो इसका उदय किसके बाद हुआ है? पाल वंश के पतन के बाद हुआ और इसके अंतर्गत बिहार का शाहाबाद जो भोजपुर का इलाका है, सारण, चंपारण, मुजफ्फरपुर तथा पलामू के क्षेत्र शामिल होते हैं। तो मैप में अगर दिखाऊं, देखिए ये वाला जो इलाका है यहां पर आपको दिखेगा कि जो यहां पर वाला जो इलाका है इसमें देखिए जो भोजपुर का इलाका है, जो सारण का इलाका है, जो चंपारण का इलाका है, इन सब इलाकों में देखिएगा जो मुजफ्फरपुर का इलाका है, इन सब इलाकों में आपको पलामू, झारखंड का पलामू जो क्षेत्र है, इन सब इलाकों में आपको दिखेगा कि भाई चीर चीरो वंश का प्रभाव आपको देखने को मिलेगा, चीरो वंश का प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए, ये तो झारखंड का मैप था और ये जो है ये किसका मैप है? यह बिहार का मैप है, यह बिहार का है, यह झारखंड का आ गया। अब झारखंड में देखिए ये है पलामू, ठीक है, जो थोड़ा सा बड़ा होगा तो और क्लियरली ये आपको विजिबल होगा, ठीक है। 1611 ईस्वी में उज्जैनों तथा चेर राजाओं के मध्य युद्ध हुआ, जिसमें नारायण मल के नेतृत्व में उज्जैन वंशीय राजा विजयी हुए। तो बस ये जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन कि उज्जैनों के और चेरों के बीच युद्ध हुआ है, जिसमें नारायण मल के नेतृत्व में उज्जैन वंशीय राजा को विजेता मिली है, विजय हुए हैं। चेर वंश के राजा फूलचंद को जगदीशपुर के मेले को प्रारंभ करने का श्रेय दिया जाता है। तो भोजपुर मेला को जो प्रारंभ करने का श्रेय दिया जाता है वह किसको दिया जाता है? चेर वंश के राजा फूलचंद को। चेरो वंश में आप देखेंगे जो सबसे प्रमुख राजा हैं वो पलामू के हैं मेदिनी राय, मेदिनी राय। 1660 ईस्वी तक औरंगजेब के समय में आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि लगभग इस क्षेत्रों पर जो जिस भी क्षेत्र पर चेरों का अधिकार था, इस पर मुगलों की सत्ता जो है, मुगलों का जो अधिकार है वो स्थापित हो गया।
नूहानी वंश देख लीजिए, चौदह सौ पंचानवे छियानवे में दरिया खान नूहानी सिकंदर लोदी, जो लोदी डायनेस्टी थी, उसके द्वारा बिहार का सूबेदार बनता है और यह अपने पद पर 1523 ईस्वी तक बना रहता है। इसके बाद बहार खान नूहानी इस जो है प्रशासक नियुक्त होता है। तो देखिए चौदह सौ पंचानवे छियानवे में आपको दिख रहा है कि सिकंदर लोदी के द्वारा जब लोदी वंश है तो उस समय बिहार का सूबेदार दरिया खान नूहानी है, वह 1523 तक रहता है। उसके बाद बहार खान नूहानी आ जाता है और 1526 में देखेंगे पानीपत की प्रथम लड़ाई के बाद बहार खान ने बिहार में स्वतंत्र शासन स्थापित किया और सुल्तान मोहम्मद शाह नूहानी की उपाधि धारण की। तो उपाधि बेसिकली आप धारण किसका करेंगे? जो भाई आपसे श्रेष्ठ होगा, आप ये फील करेंगे कि इसका उपाधि धारण करने से हमको कुछ बल मिलेगा। बहार खां ने 1526 ईस्वी में कनकपुरा के युद्ध में इब्राहिम लोधी को हरा दिया था। और बहार खां के बाद आप देखेंगे फरीद खां, वही शेर शाह के संरक्षण में उसका पुत्र जलाल खां बिहार में नूहानी वंश का अंतिम शासक बनता है। तो सबसे पहले आपको दिख रहा है दरिया खां, फिर दरिया खां के बाद आपको दिखा 1523 के बाद बहार खां। बहार खां ने क्या किया? बहार खां ने आप देखेंगे तो इसने क्या किया? बहार खां ने, बहार खां ने पराजित किया है किसको भाई? इब्राहिम लोदी को। और साथ ही साथ इसने मोहम्मद शाह नूहानी का जो है वो उपाधि भी धारण किया है। फाइनली बहार खां के बाद कौन आता है? उसका पुत्र जलालुद्दीन खां या फिर जलाल खां नूहानी। और वह किसका, उसका संरक्षक कौन है? फरीद खान। और बाद में जो है फरीद खान ही जो है वो अफगान शासक बन जाता है। तो यहीं से आपको फरीद खान भी जुड़े हुए दिखाई पड़ेंगे। तो ये है मध्यकालीन बिहार का इतिहास।